ये मद्रासा सब धी बिलुप्ध हो जाना साइए जब तक ये मद्रासा डिमाख में घुमते रहेगा तब तक बच्चा को भी डॉक्टर इंजिनियर नहीं बन सकता है अगर बच्चा को आप स्कूल में जाने का समय आप उस लेता है कि बेटा तुम मद्रासा जा रहा है तुम जुनाब बनेगा इस रास्ता से तुम दक्टर नहीं बनेगा तो कोई बच्चा मद्रासा नहीं जाएगा मद्रासा में तु डाखिल किया जाता है violating human rights किसलिए वो रास्ता बंध हो जाता है तो आप जुरूर कुरान परहाइए उसमें कोई प्रॉब्लेम नहीं है लेकिन सबसे ज़्यादा परहाइए science, math, biology, botanical, biology तो इसलिए मद्रासा सब बिलूब्ध हो जाना साहिए normal education होना साहिए और घर में आप खुब आपका धरम पुठी परहाइए पुरा दो तो तीन तीन घंटा धरम पुठी परहाइए लेकिन स्कूल में ऐसा ही सिक्सा दीजिए जो सिक्सा से आपका बेटा डॉक्तर और इंजिनियर बन सकता है प्रोफेसर बन सकता है साइंटिस बन सकता है और भाई साब और एक बाद है मैं आपको बताता हूँ कोई जो आप बोल रहा है मुसल्मान लोग कुरान कंठस्त कर रहा है तो इसलिए उनमें बहुत ज़्यादा मेरिद होता है ये सारा मुसल्मान भाई हिंदू था कोई कोई एजे मुसल्मान ये धर्ती में ने आया भारत का धर्ती में सब हिंडू ही था तो I'll give credit अगर कोई मुसल्मान बच्चा बहुत जड़ा मेरिटेरियस है I'll also give a part of credit to his हिंडू past